नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Hero Splendor plus I three S B S six दो हज़ार इक्कीस मॉडल के बारे में। ये जो आप hero splendor plus का कलर देख रहे हैं ये बहुत पुराना कलर है जो कि बीच में बंद हो गया था, तो कंपनी ने दोबारा से इसको bs6 के साथ कंटिन्यू कर दिया है। इस कलर का नाम है black with purple red colour. तो और इसके फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ब्लैक ग्लॉसी फिनिश में वाइजर मिल जाता है जिसके ऊपर hero splendor plus का स्टिकर दिया गया है और इसके साइड में आपको कोई भी ग्राफिक्स नहीं मिलता है। और इसके साइड में जो है बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं येलो कलर के, और यहाँ पर हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ। जैसा कि मैं आपको इसकी रोशनी को दिखा देता हूँ, जैसा कि मैंने सेल्फ को दबा दिया है तो यहाँ से आप इसकी हेडलाइट की रोशनी को देख सकते हो। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में। तो इसका जो फ्रंट वाला टायर है, जैसा कि आप इसकी ग्रिप को देख सकते हो, वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव दी गई है। और यहाँ पर इसका जो फ्रंट मडगार्ड है वो भी ग्लॉसी फिनिश में मिल जाता है। और यहाँ पर आईबीएस का लोगो और रिफ्लेक्टर मिल जाता है इसके साइड में। और यहाँ पर आपको जो है इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है, इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज़ की बात करें तो अस्सी सौ अठारह का टायर साइज़ दिया गया है। इसमें जो है ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और यहाँ पर सिल्वर कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसके सस्पेंशन की बात करें तो telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। अब इसके साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। इसके जो नीचे की जो थीम है वो सिल्वर कलर की दी गई है। अब इसके फ्यूल टैंक के ऊपर आपको जो है hero का स्टिकर देखने को मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में ब्लू, रेड और वाइट कलर की ग्राफिक्स की पट्टी मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है। और इसके टूल बॉक्स के ऊपर पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफआई की बैजिंग मिल जाती है। और इसके बैटरी पैनल पर splendor plus का थ्री डी में लोगो और नीचे भी ग्राफिक्स की पट्टी दी गई है। और इसकी सीट काउल के ऊपर आपको कोई भी ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पर i3s का लोगो दिया गया है जो कि स्टिकर के रूप में है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ भी आपको अस्सी सौ अठारह का टायर साइज मिल जाता है, ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं सिल्वर कलर के एलॉय व्हील्स के साथ। और इसके रियर वाले सस्पेंशन की बात करें तो five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं जिसको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हो। और पीछे वाली जो ड्रम ब्रेक का साइज 130 mm का दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इसकी रियर प्रोफाइल की। तो यहाँ पर आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा और इसमें आपको जो है पुरानी वाली टेल लैम्प ही मिलती है बल्ब के साथ। इसके ऊपर hero का स्टिकर दिया गया है और यहाँ पर आपको बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि फ्लेक्सिबल हैं। और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है ग्रैब हैंडल मिल जाता है जो कि मेटल का है, क्रोम फिनिश के साथ आता है, जो आपको इस बाइक में पहले भी मिलता था। और इसके सीट काउल के दूसरी साइड में भी आपको i3s का लोगो मिल जाता है और वही सेम ग्राफिक्स और स्टिकर यहाँ भी आपको इसके दूसरी साइड में देखने को मिल जाते हैं। और इसके जो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है वो 9.8 लीटर की दी गई है। और इसके पीछे की साइड में आपको जो है एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है पिलियन के लिए।
और इसका जो चैनसेट कवर है वो फुली मेटल का दिया गया है, जो कि हल्का सा गोल्डन कलर का है। और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। इसके साइड स्टैंड के ऊपर एक सेंसर दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 165 mm की दी गई है। और जैसा कि आप इसके इंजन के कलर को देख सकते हो, जिसके ऊपर hero की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको फोर स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है, जो आपको पहले भी मिलता था। अब बात करें इसके इंजन और पावर की, तो इसमें दिया गया है 97.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder OSC BS6 fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पीएस की 8000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.05 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 112 केजी। और इसके इंजन के हेड के ऊपर यहाँ पर एक सेंसर दिया गया है। और इसके माइलेज की बात करें तो इस बाइक में आपको 75 से 80 का आसानी से माइलेज मिल जाएगा, अगर आप इसको 40 से 50 की स्पीड पर चलाते हैं इकोनॉमी जोन में। तो जैसा कि यहाँ से आप इसके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को देख सकते हैं, इसका जो कार्बोरेटर था वो पहले से हटा दिया गया है और इसमें आपको फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाता है। अब इस बाइक में आपको दो लीटर पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी बाइक की फ्यूल पंप खराब हो सकती है और आपको भारी नुकसान हो सकता है। और इसके टूल बॉक्स के ऊपर पावर स्टार्ट और प्रोग्रामेड एफआई की बैजिंग मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो एयर फिल्टर इस साइड में दिया गया है। और यहाँ पर आपको जो है इसका जो इंजन दूसरी साइड से देख सकते हैं, यहाँ पर आपको किक स्टार्ट और यहाँ पर आपको इंजन जो है वो गोल्डन कलर का हल्का सा दिया गया है। इसके ऊपर hero की ब्रांडिंग दी गई है और यहाँ पर आपको ब्रेक पैड दिया गया है जो कि सेफ्टी फीचर्स के हिसाब से बनाया गया है। और यहाँ पर आप इसके कैटलिक कैटेलिटी कन्वर्टर को देख सकते हो, जो कि मेटल की प्लेट इसके ऊपर दी गई है। और यहाँ पर ऑक्सीजन सेंसर और एक स्पार्क प्लग देखने को मिल जाता है। और बात करें इसके एग्जॉस्ट की, तो यहाँ पर इसका जो एग्जॉस्ट है वो उसके ऊपर आपको एक मेटल की एक लंबी सी प्लेट मिल जाती है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रही है इस बाइक को। जैसा कि इसका जो एग्जॉस्ट है वो पीछे की तरफ से थोड़ा सा नुकीला मिल जाता है और जो कि इसकी जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव दी गई है। अब बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल की, तो इस बाइक में आपको फुली एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं, इसमें आपको वही पुराना वाला मीटर कंसोल दिया गया है जो आपको इस बाइक में पहले मिलता था। यहाँ से आप इसकी जो है स्पीड और इकोनॉमी जोन को देख सकते हो। और इसके नीचे की साइड में साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट और i3s की इंडिकेशन लाइट दी गई है, जैसा कि इस बाइक में i3s system लगाया गया है। और यहाँ पर पेट्रोल के लिए सेपरेट मीटर और यहाँ पर hero की बैजिंग और यहाँ पर न्यूट्रल लाइट और engine malfunction light, main headlight indication light और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको क्रोम की हैंडल बार रॉड दी गई है। इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर पास स्विच नहीं दिया गया है, हाई बीम स्विच, इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच दिया गया है। और इसके जो साइड मिरर हैं वो भी पुराने वाले दिए गए हैं, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो, जो कि काफ़ी नॉर्मल टाइप के हैं। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है साइड मिरर यहाँ से देख सकते हो, यहाँ पर आपको i3s का स्विच मिल जाता है।
जो कि इस बाइक में आपको i3s system मिल जाता है और इसके नीचे की साइड में आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। तो अब मैं बात करूँ इसकी ऑन रोड कीमत को लेकर, तो ये Hero Splendor Plus का i3s BS6 model है और इसकी ऑन रोड कीमत है तिरासी हज़ार पचास रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।